किसान साथियों नमस्कार, मैं हूं पुष्पेंद्र और आप देख रहे हैं kheti Hamari Dharohar यूट्यूब चैनल। किसान साथियों, अभी मैं जो है शाम के लगभग चार बजने वाले हैं और मैं जो है अपने खेत की ओर जा रहा हूं। आज दिन भर से जो है खेत के कार्य में नहीं गया था, तो अभी फ़िलहाल जा रहा हूं क्योंकि कल के डेट पर मेरे को जो जितने अपने धान के सीधी बिजाई वाले खेत हैं उस पर डालना है पहली खाद। और जो है आगे हम लोग पहली खाद में कौन-कौन से खादों का प्रयोग करने वाले हैं उस पर भी बात करेंगे। दो दिन से बहुत बारिश हो रहा था, खाद मैं दो दिन पहले डालने वाला था, लेकिन बारिश की वजह से जैसे बहुत ज़्यादा खेत में पानी भर गए थे, ऊपर से भी बहुत ज़्यादा पानी आ रहा था, तो जो है खाद डाल नहीं पा रहा था। तो जो है कल, आज मौसम साफ है, तो आज के डेट, कल के डेट पर जो है हम लोग सुबह के टाइम पे पहली खाद डालेंगे। सबसे पहला कार्य यही रहेगा। किसान साथियों, ये जो है मेरी देख पा रहे हैं सीधी बिजाई वाले धान की खेत है और लगभग यहाँ चार एकड़ में पूरा सीधी बिजाई हुआ हुआ है। ये इसकी अवस्था हो गई है पौधे का लगभग, ये जो है पच्चीस दिन कल के डेट पर कंप्लीट हो जाएगा। किसान साथियों, वैसे तो धान के जो सीधी बिजाई में लगभग बीस से पच्चीस दिनों के अंतराल में आपको पहली खाद दे देना होता है। मैं लगभग बीस दिनों के बाद ही दे देता हूँ पहली खाद, लेकिन बारिश की वजह से पच्चीस दिन हो गया है। अब पच्चीस दिन से मेरे को इसमें छब्बीस दिन नहीं करना है, क्योंकि मेरे को पच्चीस दिन पर ही अपने खेत में खरपतवार जो है पहली खाद दे देनी है। ये देख पा रहे हैं, ये मेरी धान की फसल है जो लगभग चौबीस दिन की हो गई है और इसमें जो है अभी कंसे निकलना बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हुआ है। बुआई के समय जो है हमने इसमें कोई भी खाद बेसल डोज में नहीं डाला था, क्योंकि मैं बुआई के समय खाद इसलिए नहीं डालता क्योंकि जैसे बुआई के समय आप डीएपी या एसएसपी डालते हैं तो जो है बहुत ज़्यादा खरपतवार जो है निकलना स्टार्ट हो जाता है खेतों में, फिर उसको कंट्रोल करना बहुत दिक्कत जाता है। तो बुआई के समय कोई भी नहीं डाला था। धान के पंद्रह दिन की अवस्था में खरपतवार नाशी का प्रयोग किया गया था पोस्ट इमरजेंस, और उसके लिए जो है मैंने जो कटेवा का नोविक्सीड आया था उसी को पूरा डाला था और पूरा खरपतवार आप देख पा रहे होंगे पूरा समाप्त हो गया है लगभग। आप कभी भी सीधी बिजाई में जो है अपना जो खरपतवार नियंत्रण करने के पश्चात ही आप जो है धान की पहली खाद डालें, तभी जो है वो बेनिफिट मिलेगा, वरना खरपतवार जैसे नष्ट नहीं हुआ अपने खेत से तो फिर समस्या और बढ़ जाती है। तो धान के खेत पर कभी भी सीधी बिजाई वाले खेत में पहले आप खरपतवार को नियंत्रित करिए, उसके बाद जो है खाद का प्रयोग कीजिए। किसान साथियों, खाद में पहले डोज में जो है क्या क्या डालने वाला हूँ, इससे पहले आप जो है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन के नोटिफिकेशन को दबा दीजिए, जिससे आने वाले वीडियो में आपको खेती बाड़ी से संबंधित यूं ही जानकारी मिलते रहेगी। तो जिसे कल के डेट पर इस पर खाद डालेंगे हम लोग, तो सबसे पहले मैं बता रहा हूँ पानी आप जब भी सीधी बिजाई में जो है खाद डालें तो लगभग इस तरीके से आपके खेत में नमी होनी चाहिए, पानी भरा नहीं होना चाहिए। पानी भरा रहता है तो जो है जो जो नाइट्रोजन हम लोग देते हैं, यूरिया देते हैं, उसमें नाइट्रेट नाइट्रोजन जो है पौधे को जो है बहुत जल्द पानी भरा रहता है तो वो जो गैस के रूप में उड़ जाता है अमोनियम। तो जो है हमेशा जो है ऐसे नमी में जो है आप सीधी बिजाई में खाद का प्रयोग कीजिए, जिससे एक बेनिफिट होता है कि ज़्यादा बारिश हो गया तो भी खेत से पानी जो है बाहर नहीं जाएगा, तो आपका खाद बहेगा भी नहीं। अब बात करते हैं इसमें पहले डोज क्या-क्या डालने वाले हैं। तो जैसे मैं 25 दिनों पर 20 दिनों पर डालता हूँ, 25 दिनों पर डाल रहा हूँ धान की सीधी बिजाई में। और इसमें जो है मैंने खाद डालने से पहले पूरे खरपतवार को नियंत्रित कर चुका है। मेरे खेत में अभी एक भी खरपतवार नहीं है। अब इसमें जो है हम लोग पहले डालने वाले हैं, मैं डालूंगा प्रति एकड़ के हिसाब से 35 किलो यूरिया। 35 किलो यूरिया के साथ डालेंगे 25 किलो डीएपी, जो डाई अमोनियम फास्फेट आता है, 25 किलो डीएपी, 35 किलो यूरिया, 25 किलो डीएपी। उसके साथ जो है 25 किलो इसमें देंगे एमओपी, मतलब म्यूरेट ऑफ पोटास, जो 60% का जो आपको मिल जाता है मार्केट में। तो दूसरा डालेंगे एन एनपीके का पूरा कॉम्बिनेशन डालेंगे, जैसे 35 किलो यूरिया, 25 किलो डीएपी और उसके बाद डालेंगे इसमें लगभग 25 किलो एमओपी मतलब पोटास। उसके साथ इसमें डालूंगा एक फंगीसाइड। जो बरसात का समय है तो फंगस लगने का चांसेस बहुत ज़्यादा रहता है, तो इसमें जो स्प्रिंट करके एक अडामा का जो फंगीसाइड आता है, हमेशा मैं उसी का प्रयोग करता हूँ। पहले खाद में हमेशा आपको फंगीसाइड डालना है, जिसमें आपको कार्बेंडामाइन और मेनकोजेब मिल जाएगा। तो मैं डालता हूँ स्प्रिंट का जो है एक फंगीसाइड। इतनी खाद जो है डालने के बाद, जिसमें इसमें इस पहली जो है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स नहीं दे रहा हूँ, दूसरी खाद में माइक्रोन्यूट्रिएंट्स दूंगा। दूसरी खाद जो है मैं लगभग 10 दिनों के बाद दूसरी खाद इसमें डाल दूंगा। तो अभी जो 35 किलो यूरिया, 25 किलो डीएपी और 25 किलो जो है एमओपी पोटाश और उसके साथ जो है एक स्प्रिंट का फंगीसाइड डाल रहा हूँ, जिसमें मेनकोजेब और कार्बेंडामाइन जो का जो आता है कॉम्बिनेशन, इतना इसमें डालेंगे। उसके बाद जो 5 से 6 दिनों बाद इसका जो है मैं आपको रिजल्ट दिखने को मिल जाता है, तो मैं दिखाऊंगा कितना बेहतरीन उसका जो है रिजल्ट रहता है। उसके बाद जो है 10 दिनों बाद जो है हम लोग दूसरी खाद डालेंगे। दूसरी खाद के लिए मैं जो है आपको एक अलग से वीडियो बना के ज़रूर शेयर करूंगा। फ़िलहाल अभी जो देख पा रहे हैं पूरी तरीके से मेरे खेत में जो खरपतवार नष्ट हो गए हैं। फ़िलहाल किसान साथियों आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।